भारत की विविधता और धर्मनिरपेक्षता की परंपरा में कई घटनाएं कभी-कभी सांस्कृतिक और धार्मिक संवेदनशीलताओं के बीच तनाव उत्पन्न करती है। ऐसी ही एक घटना हाल ही में चर्चा में आई, जब तिरंगे पर Quran की आयतें लिखी गई और इसके परिणाम स्वरूप एक विवाद उत्पन्न हो गया। इस घटना ने न्यायपालिका और समाज के बीच एक संवेदनशील मुद्दे को उजागर कर दिया और एक महत्वपूर्ण कानूनी केस को जन्म दिया। तो क्या कुछ है पूरा मामला बताऊंगी आपको इस स्पेशल स्टोरी में। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। Allahabad high court ने भारतीय झंडा तिरंगा का अपमान करने के मामले में छह मुस्लिमों के खिलाफ शुरू की गई आपराधिक कार्रवाई को रद्द करने से इनकार कर दिया। ये सभी आरोपित एक धार्मिक जुलूस में अपने हाथों में तिरंगा लेकर चल रहे थे। इन तिरंगे पर इस्लामी किताब Quran की कुछ आयतें एवं Kalma लिखा हुआ था। इस मामले की सुनवाई करते हुए Justice Vinod Diwakar ने कहा कि प्रथम दृष्टया आरोपी द्वारा किया गया कृत्य भारतीय ध्वज संहिता 2002 के तहत दंडनीय है। Justice Diwakar ने आगे कहा कि आवेदकों द्वारा राष्ट्रीय सम्मान अपमान निवारण अधिनियम 1971 की धारा 2 का उल्लंघन किया गया है। अदालत ने भी इस पर कहा तो अदालत ने कहा कि भारतीय ध्वज तिरंगा धार्मिक नैतिकता और सांस्कृतिक मतभेदों से परे राष्ट्र की एकता और विविधता का प्रतीक है। अदालत ने कहा ये भारत की सामूहिक पहचान और संप्रभुता का प्रतिनिधित्व करने वाला एक एकीकृत प्रतीक है। तिरंगे के प्रति अनादर का कृत्य दूरगामी सामाजिक सांस्कृतिक प्रभाव डाल सकता है, विशेष रूप से भारत जैसे विविधतापूर्ण समाज में। Allahabad high court ने भी कहा है कि तिरंगा पर Quran की आयतें एवं Kalma आदि लिखने की घटनाओं का फायदा वे लोग उठा सकते हैं जो सांप्रदायिक विवाद पैदा करना चाहते हैं या विभिन्न समुदायों के बीच गलतफहमियों को बढ़ावा देना चाहते हैं। इसलिए कुछ व्यक्तियों के कार्यों का उपयोग पूरे समुदाय को कलंकित करने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। दरअसल उत्तर प्रदेश की जालौन पुलिस ने पिछले साल आरोपित गुलामुद्दीन और पांच अन्य लोगों के खिलाफ राष्ट्रीय सम्मान अपमान निवारण अधिनियम 1971 की धारा दो के तहत मामला दर्ज किया था। इस मामले में आरोपितों ने जमानत की मांग करते हुए अदालत का रुख किया था। उनके वकील ने तर्क दिया कि जांच से ये पता नहीं चल पाया है कि एफआईआर में उल्लेखित झंडा तिरंगा है या तीन रंगों वाला कोई और झंडा है।
आरोपितों के वकील का तर्क।
आरोपितों के वकील ने आगे तर्क दिया कि पुलिस रिकॉर्ड पर ऐसा कोई सबूत नहीं ला सकी जिससे ये पता चले कि अधिनियम की धारा दो और तीन के निर्दिष्ट राष्ट्रीय ध्वज के साथ कोई शरारत की गई थी। वकील ने ये भी कहा कि पुलिस ने एफआईआर दर्ज करने के बाद राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को प्लांट किया था और आरोपितों को झूठे मामले में फंसाया गया था।
कोर्ट में बयान हुए दर्ज।
वहीं राज्य सरकार की ओर से पेश एडिशनल गवर्नमेंट एडवोकेट यानी कि एजीए ने कहा कि जुलूस के दौरान तिरंगा लाया गया था। इस दौरान देखा गया कि तिरंगे पर अरबी में कुछ लिखा हुआ था। बता दें कि ये भी पता चला है कि ये आयत और Kalma है। इस मामले में पुलिस कांस्टेबल खुर्शीद आलम, एशानुल्लाह और रामदास ने कोर्ट में अपना बयान दर्ज करवाया है। सरकारी वकील ने कहा कि जब शहर काजी मौलाना साबिर अली को जालौन तलब कर पढ़वाया गया तो उन्होंने कहा कि इसमें अरबी में ला इलाही इल्लल्लाह मोहम्मद उल रसुल्लाह लिखा हुआ है, जिसका अर्थ होता है अल्लाह के सिवा कोई इबादत करने लायक नहीं है। इसके अलावा मुस्लिमों के पैगंबर मोहम्मद के नवाजे अली की तलवार जुल्फिकार से संबंधित आयत लिखी हुई थी। तमाम तर्कों को सुनने के बाद कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी और कहा है कि इस निर्णय को ट्रायल कोर्ट के लिए ही रखा जाए। अदालत ने आगे कहा कि समन आदेश में ऐसी कोई अवैधता, विकृति या अन्य कोई महत्वपूर्ण त्रुटि नहीं पाई गई है, जिससे सीआरपीसी की धारा चार सौ बिरासी के तहत शक्तियों के प्रयोग में न्यायालय द्वारा हस्तक्षेप करने का औचित्य सिद्ध हो सके।
पिछले साल आरोपियों के खिलाफ मुकदमा हुआ था दर्ज।
जालौन पुलिस ने पिछले साल आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया था। कार्रवाई को रद्द करने की मांग करते हुए ये तर्क दिया गया कि जांच से ये पता नहीं चला कि झंडा राष्ट्रध्वज था या तीन रंगों वाला कोई और झंडा था। ये भी तर्क दिया गया कि पुलिस ने रिकॉर्ड पर ऐसा कोई सबूत नहीं पेश किया है जिससे ये पता चले कि राष्ट्रीय ध्वज को कोई नुकसान पहुंचाया गया है, या इसके अलावा ये आरोप लगाया गया कि पूरा मामला गढ़े गए तथ्यों पर आधारित था और गवाहों के बयान पुलिस द्वारा दबाव और दबिश में लिए गए थे। हालांकि आपको बता दें कि राज्य ने गवाहों के बयानों पर भरोसा करते हुए तर्क दिया है कि ये पाया गया कि तिरंगे पर अरबी में कुछ इस्लामी आयतें लिखी हुई पाई गई थी। अदालत ने यह भी कहा कि अभियुक्तों द्वारा उठाए गए तर्क तथ्यों के सवाल पर निर्णय की मांग करते हैं, जिन पर केवल ट्रायल कोर्ट द्वारा ही पर्याप्त रूप से निर्णय लिया जा सकता है।
न्यायमूर्ति विनोद दिवाकर ने कहा कि ये कृत्य प्रथम दृष्टया राष्ट्रीय ध्वज का अपमान करने के बराबर है और अभियोजन पक्ष से सहमत हैं कि राष्ट्रीय सम्मान अपमान निवारण अधिनियम की धारा दो का उल्लंघन किया गया है।
मथुरा में हुआ मुकदमा दर्ज।
वहीं आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश की मथुरा पुलिस ने चार लोगों के खिलाफ राष्ट्रध्वज का अपमान करने पर मुकदमा दर्ज किया गया है और आरोपियों में एक सहायक अध्यापक भी शामिल है। अध्यापक वही जो बच्चों को सिखाते हैं कि हमें अपने राष्ट्रध्वज की इज्जत करनी चाहिए, सम्मान करनी चाहिए। आरोपियों का एक वीडियो है जो तेजी से नेट पे वायरल हो रहा है। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर पूरे देश में राष्ट्रध्वज शान से फहराया गया। लोगों ने बड़े ही फख्र के साथ तिरंगा झंडे को सलामी भी दी। ऐसे में उत्तर प्रदेश के मथुरा में वायरल हुए एक वीडियो ने सभी को शर्मसार कर दिया। वीडियो में राष्ट्रध्वज का अपमान किया गया। पुलिस ने वायरल वीडियो के आधार पर आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। तिरंगे का अपमान करने वालों में एक सरकारी स्कूल का टीचर भी शामिल है। वायरल वीडियो इसी साल के 26 जनवरी गणतंत्र दिवस का बताया जा रहा है। वीडियो में चार लोग तिरंगा झंडा बिछाकर उस पर ताश खेलते नजर आ रहे हैं। वहीं सभी जूते चप्पल भी पहने हुए राष्ट्रध्वज पर बैठे हुए हैं। किसी शख्स ने उनका वीडियो बना लिया और स्वतंत्रता दिवस पर वायरल कर दिया। पुलिस ने चारों आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है।
राष्ट्रध्वज बिछाया और खेलने लगे ताश।
वायरल वीडियो मथुरा जिले के लक्ष्मी नगर थाना क्षेत्र के जमुना पार का बताया जा रहा है। जिसने भी वीडियो को देखा वे आक्रोशित हो गया। जिले के समाज सेवियों ने आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की। सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहे वीडियो में चार लोग राष्ट्रीय ध्वज को जमीन पर बिछाकर उस पर ताश के पत्ते खेल रहे हैं। झंडे पर बैठे हुए लोग जूता चप्पल पहने हुए हैं।
अपमान करने में सरकारी टीचर भी शामिल।
वहीं जानकारी के अनुसार राष्ट्रध्वज बिछाकर ताश खेलने वालों में से एक सहायक अध्यापक बेसिक शिक्षा विभाग है, जो कि लक्ष्मी नगर कन्या पाठशाला पर ही तैनात रहता है। एक अन्य शख्स वहीं के बिजली विभाग के एसडीओ का वाहक चालक है। बाकी दोनों लोग स्थानीय निवासी हैं। थाना जमुना पार पुलिस ने इन चारों लोगों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर ली है। वहीं जब इस वीडियो के बारे में अधिक जानकारी की गई तो ये वीडियो गणतंत्र दिवस के दिन का ही बताया जा रहा है।
सजा का विवरण।
भारतीय ध्वज संहिता 2002, इसके तहत तिरंगे का गलत उपयोग या अपमान करना एक अपराध है। भारतीय दंड संहिता यानी कि आईपीसी की धारा दो और तीन के तहत तिरंगे का अपमान करने पर या उसके साथ असम्मानजनक व्यवहार करने पर दोषी को तीन साल तक की जेल या जुर्माना या दोनों का दंड दिया जा सकता है। इसके अलावा तिरंगा का अपमान करने में इसके जलाना, फाड़ना, जमीन पर गिराना या किसी भी तरह से अनादर दिखाना शामिल हो सकता है। भारतीय कानून में तिरंगे का सम्मान बनाए रखने के लिए कड़े प्रावधान हैं, इसलिए धूमधाम से तिरंगे के साथ स्वतंत्रता दिवस मनाएं और भारत की शान को उसी सम्मान के साथ वापस रख दे जिस सम्मान का वे हकदार है। वहीं आपको बता दें कि ये घटना एक महत्वपूर्ण कानूनी और सामाजिक बहस को जन्म देती है, जिसमें धार्मिक स्वतंत्रता और राष्ट्रीय प्रतीकों की पवित्रता के बीच संतुलन स्थापित करने की आवश्यकता है। अदालत के फैसले ने इस मुद्दे को सुलझाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम भी उठाया, लेकिन ये दर्शाता है कि समाज में विभिन्न धार्मिक और सांस्कृतिक मान्यताओं के बीच संतुलन बनाए रखना कितना चुनौतीपूर्ण हो सकता है। इस प्रकार की घटनाएं न केवल कानूनी दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, बल्कि वे समाज में धार्मिक सहिष्णुता और राष्ट्रीय पहचान के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए भी आवश्यक है। तो बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।